Hello dear friends, welcome back to my YouTube channel. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद अगर आप मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं, और अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि मैं डिजिटल दुनिया की तमाम नॉलेज शेयर करता हूँ। चैनल मेरा नया है, सब्सक्राइबर्स कम हैं, मेरा चैनल सिर्फ बारह तेरह साल पुराना ही है, तो उस हिसाब से आपको सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चाहिए, क्योंकि एक चीज़ तो पक्का है मेरे चैनल पर आपको मिलने वाली है, वो है एक्सपीरियंस। तंगड़े वाला एक्सपीरियंस आपको मिलने वाला है। एक्सपीरियंस का कोई टक्कर नहीं है। मार्केट में बहुत सारी अफवाह हैं कि नॉलेज तो किसी को भी हो सकती है। जी हाँ, नॉलेज किसी को भी हो सकती है, यही तो बात है। एक्सपीरियंस की वैल्यू अलग ही है। तो मुझे है दोस्तों 20 साल का एक्सपीरियंस, राइट। 10 साल मैंने लगभग कॉरपोरेट में बिताए हैं और लगभग मुझे आज 12-13 साल अपना पर्सनल काम करते हुए हो गए हैं। लगभग 20 साल से मैं काम कर रहा हूँ, 2002 से मैं काम कर रहा हूँ। और जहाँ तक बात की जाए इंग्लिश पढ़ाने की, 2002 से पढ़ानी शुरू की है। और डिजिटल की बात की जाए तो मैंने पहला ब्लॉग सन 2007 में लिखा था। तो लगभग 16-17 साल से मैं ब्लॉग्स लिख रहा हूँ, वेबसाइट्स बना रहा हूँ। एसईओ करने की ज़रूरत मुझे पड़ी सन 2014 में, जब मैंने अपना कोचिंग सेंटर खोला इंग्लिश का, तो एसईओ मैंने किया, Digital Marketing किया। उससे पहले मैं ब्लॉग करता था और छोटी मोटी वेबसाइट बना ली अपने लिए, ऐसे ही मौज मस्ती के लिए, और ब्लॉग लिख लेता था बस, वर्डप्रेस पर, ब्लॉगर पर, कुछ और प्लेटफॉर्म्स होते थे वहाँ पर भी। तो वो सारा एक्सपीरियंस, उसके बाद 2014 से एसईओ का एक्सपीरियंस, उसके बाद जस्ट बाज़ार जैसी कंपनी खड़ा करने का एक्सपीरियंस, करियर बिल्डिंग स्कूल जैसी बहुत बड़ी ई लर्निंग प्लेटफॉर्म खड़ा करने का एक्सपीरियंस, नियर मी स्टफ जैसी डायरेक्टरी अमेरिका में खड़ा करने का एक्सपीरियंस, फेसबुक पेज को चौदह हज़ार फॉलोअर्स तक ले जाने का एक्सपीरियंस, मल्टीपल यूट्यूब चैनल्स खड़ा करने का एक्सपीरियंस, हज़ारों लैंडिंग पेज बनाने का एक्सपीरियंस, हज़ार से ज़्यादा क्लाइंट्स को सर्व करने का एक्सपीरियंस, पाँच हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट्स को पढ़ाने का एक्सपीरियंस, बहुत सारे फेलियोर्स का एक्सपीरियंस, बहुत सारी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का एक्सपीरियंस। तो तमाम दुनिया का एक्सपीरियंस है मेरे पास जो मैं शेयर करता हूं आपके साथ। जब कोई प्रॉब्लम आप मुझसे पूछते हैं, मैं बात लिमिटिंग बिलीफ की नहीं कर रहा हूं कि मतलब मेरे बिलीफ्स लिमिटेड है, नहीं नहीं नहीं। जब आप कोई सवाल मुझसे पूछेंगे तो उसका जो जवाब आपको मिलेगा वो सारा 20 साल का एक्सपीरियंस का जो जवाब होगा वो मिलेगा। उसी सवाल को आप किसी नए आदमी से पूछेंगे तो शायद वो जवाब आपको नहीं मिलेगा, शायद मिल भी जाए, कोई मतलब मैं इसको चैलेंज नहीं कर रहा हूँ, बट जो हमारा जवाब होता है वो हमारे अनुभव के आधार पर होता है। तो इसीलिए कोच अनुभवी व्यक्ति को बनाया जाता है। आपने क्रिकेट टीम में देखा होगा कि जो नया व्यक्ति आता है वो प्लेयर बनता है, सीनियर प्लेयर बनता है, फिर नेशनल बनता है, फिर इंटरनेशनल प्लेयर बनता है। जब सारी दिक्कतों से निकल जाता है तब वो जाके कोच बनता है। कभी देखा आपने एक नया आदमी कोच बन गया? वो फैंसी दुनिया में होता है, रियल दुनिया में अनुभवी व्यक्ति को ही कोच बनाया जाता है। चक दे इंडिया में भी शाहरुख खान साहब ने कहा भैया मैं तो फेल हो गया, बट मैं कोच बेहतरीन हो सकता हूँ, अभी भी मैं कोच के रूप में सफल हो सकता हूँ, राइट। तो कोच के पास अगर बहुत एक्सपीरियंस है और उसकी नीयत है आपकी हेल्प करने की, तो जुड़ जाइए ऐसे कोच के साथ। और ऐसा ही कोच आपके सामने मैं अपने आप को प्रस्तुत कर रहा हूँ, I am presenting myself, right. तो शॉर्टकट्स पे मत जाइए। मैंने इसके पहले एक वीडियो बनाई थी, लाइव किया लगभग 20 मिनट का, शॉर्टकट कोई नहीं है। अभी मेरे एक स्टूडेंट से भी बात हो रही थी, वो भी शायद ही वीडियो देख लेगा कि सर मैंने ट्राई किया है, सर मैंने ड्रॉप शिपिंग ट्राई किया है, सर मैंने सोशल मीडिया मैनेजमेंट ट्राई किया है, सर मैंने ब्लॉगिंग ट्राई की है, सर मैंने Affiliate Marketing ट्राई की है, कर रहा हूँ। तो मेरा कहना ये है कि ट्राई व्राई कुछ मत करो यार, ट्राई व्राई कुछ नहीं होता। अपने कोच से पूछो क्या करना है और वही करो बस, कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है। सचिन तेंदुलकर ने क्रिकेट खेली थी या ट्राई की थी? धोनी ने क्रिकेट खेली थी या ट्राई की थी? विराट कोहली क्रिकेट खेलता है या ट्राई करता है? आशा भोसले जब गाना गाती है तो ट्राई करती है कि गाती है? अक्षय कुमार एक्टिंग करता है तो ट्राई करता है कि गाता है? मोदी जी राजनीति कर रहे हैं कि राजनीति करने का ट्राई कर रहे हैं? और हाँ देख लो, राहुल गांधी राजनीति कर रहे हैं कि ट्राई कर रहे हैं? वो राजनीति भी नहीं कर रहे हैं, ट्राई भी नहीं कर रहे हैं, वो टाइम पास कर रहे हैं। उनसे ज़बरदस्ती धक्का लगवाया जा रहा है कि भाई एक दिन तुक्का लग जाएगा और आप भारत के प्रधानमंत्री बन जाएंगे। वो तो तुक्के वाला गेम चल रहा है अब, क्योंकि पचास साठ साल मजे लिए हमने। खैर, मैं बीजेपी का समर्थन नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे और कांग्रेस का विरोध नहीं कर रहा हूँ। I am just having some fun, little fun, okay. तो ट्राई नहीं करना है दोस्त, ट्राई मत कीजिए, कीजिए, डायरेक्ट कीजिए। मैंने ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम देखी है लोगों में कि ट्राई कर रहे हैं, ट्राई कर रहे हैं, ट्राई कर रहे हैं। मत कीजिए ट्राई, और कर रहे हैं तो करते रहिए साइड बाई साइड, बट ये किसी खास काम को तो पूरा तन मन धन से कीजिए। ब्लॉग कर रहे हैं तो daily blog, social media management कर रहे हैं तो डेली नए क्लाइंट्स को मैसेज भेजना है दस लोगों को। एक स्टूडेंट से मेरी बात हो रही थी, सर हमसे कौन करवाएगा सोशल मीडिया, हमको तो एक्सपीरियंस नहीं है सर, कोई हमसे करवाएगा ही क्यों, बड़ी कंपनियों से करवाएंगे। हर चीज़ का एक ब्लॉकेज लगा हुआ था भाई के पास, कमाल हो गया। मतलब मेरी भाई से बात हुई लगभग दस मिनट, और दस मिनट में भाई ने कम से कम पैंतालीस एक्सक्यूज़ दिए मुझे। मैं अचंभे में आ गया, खोपड़ी हिल गई मेरी कि इतने सारे एक्सक्यूज़ इतनी जल्दी जल्दी कैसे दे सकता है भाई। खैर, मैं चाहता हूं कि भाई ये सारे एक्सक्यूजेस ख़त्म करें अपने और पैसे कमाना शुरू करें, क्योंकि देखो ऐसा है यार, अगर माइंडसेट नहीं बदला ना तो फिर कुछ नहीं बदल सकते आप। तो सबसे पहले माइंडसेट कि यस मैं अपनी ज़िंदगी बदल सकता हूँ और यस ये कोच मेरी मदद कर सकता है। दो ही चीज़ें आपको चाहिए, कोच की बात माननी है और अपना माइंडसेट खुला रखना है। अगर आपने कोच बना लिया है फिर भी इधर उधर ताक रहे हैं, बहुत सारे लोग देखे मैंने, सर हमने बहुत सारे कोर्सेज ज्वाइन किए कुछ नहीं हुआ। मैंने कहा ठीक है हमारे पास आ जाओ, हंड्रेड परसेंट सरेंडर कर दो, और हमारे पास आने से पहले किसी और कोच के पास जाना तो जाओ, वहाँ भी हंड्रेड परसेंट सरेंडर कर दो। दिक्कत यह है कि ना तो तुम वहाँ पे हंड्रेड परसेंट सरेंडर कर पा रहे हो, नहीं यहाँ पे कर पा रहे हो, तो रिजल्ट्स नहीं आएंगे दोस्त, राइट। तो मेरा तो बस यही था, आपसे बात करने का मन था। मैं चाहूँगा कि आप करियर बिल्डिंग स्कूल ज्वाइन करें, जो कि इंडिया का best digital marketing course provide करता है, एक्सपीरियंस के मामले में, नॉलेज के मामले में और नीयत के मामले में, सपोर्ट करने की नीयत के मामले में, right. Thank you very much. नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।